दो सीटों पर उपचुनाव हो रहा है। आप Khesari Lal Yadav को अगर ज़रूरत पड़े तो किसको सपोर्ट करेंगे?
मैं जनता को सपोर्ट करता हूँ। देखिए, मुझे जो बुलाता है मैं जाता हूँ, जब मुझे नहीं बुलाया जाएगा तो मैं कहाँ जाऊँगा।
प्रचार करना।
और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि तो मेरे आने से और जाने से कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। हाँ, यही होता है कि थोड़ा भीड़ और गैदरिंग होती है और अपनी बातें जो भी नेता है वो अपनी बातें कह देता है। वो मेरे बड़े भाई की तरह है, मैं अपने बड़े भाई से बस यही अपील करूँगा कि आप आज इस पूरी बिहार की जनता ने आपको अपना हीरो माना है, नीतीश जी को हीरो माना है।
कहेंगे उनसे?
मेरी शुभकामना है नई सरकार के लिए कि आप लोग रोज़गार की तरफ थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है।
एक सवाल है कि बिहार में दो सीटों पर उपचुनाव होना है। आप भी थोड़ा राजनीति पॉलिटिकल में इंटरेस्ट रखते हैं क्योंकि आप भी चाहते हैं कि आ, हम सब आप समझ गए होंगे दो सीटों पर उपचुनाव हो रहा है। आप Khesari Lal Yadav को अगर ज़रूरत पड़े तो किसको सपोर्ट करेंगे?
मैं जनता को सपोर्ट करता हूँ। देखिए, मैं एक कलाकार हूँ और मुझे लगता है कि मुझे नेता नहीं बनना है, क्योंकि मैं इस सब चीज़ों से इसीलिए कि मेरा जो मैं आज जहाँ हूँ वहाँ राजा हूँ।
क्यों?
आज मैं जब बोल रहा हूँ तो पूरी दुनिया सुन रही है, कल दुनिया बोलेगी मुझे सुनना होगा। और सबसे बड़ी चीज़ कि मैं किसी के नीचे काम करना पसंद नहीं करता। मैं अपने मर्ज़ी का मालिक हूँ और मेरी मर्ज़ी जनता की मर्ज़ी होती है। मैं उनके एंटरटेन के लिए काम करता हूँ और शायद हम लोग के लिए नेता नगरी बना ही नहीं है। हम एक कलाकार हैं, ऐसा थोड़ी है सलमान खान कौन से नेता है, लेकिन दुनिया उनको प्यार करती है। बच्चन साहब कौन से नेता हैं, लेकिन दुनिया प्यार करती है। साउथ के बहुत सारे हीरो हैं जो नेता नहीं बने और आज दुनिया उनको प्यार करती है।
आपके कई आप
तो हम देखिए, हम जहाँ हैं हम अपने भाषा को प्रमोट कर रहे हैं, हमारे जो नेता गण हैं वो अपने राज्य को प्रमोट कर रहे हैं।
आपका काम भी बोल रहा है आपका काम भी साथ में बोल रहा है।
हाँ, तो वही चीज़ है कि हम, मुझे लगता है कि हम जहाँ अच्छा कर सकते हैं हम उसी पे फोकस कर रहे हैं। अब ने मेरी शुभकामना है नई सरकार के लिए कि आप लोग रोज़गार की तरफ थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है।
नई सरकार बनी है तो उस पर क्या आपके
कॉलेज हो, स्कूल हो या शिक्षा के स्तर पे या स्वास्थ्य के स्तर पे, सबसे ज़्यादा मुझे लगता है कि रोज़गार अगर हमारे बिहार में आ जाए तो हम मेहनत करने के लिए रेडी हैं, बशर्ते हमें रोज़गार दिया जाए। फिल्म सिटी का भी अगर होता है, अगर वो हो जाए, आपके सब्सिडी का अगर चीज़ें हो जाए, तो हमें लगता है कि मैं साल के दस फिल्में तो मैं यहाँ करूँगा। तो मैं सरकार से अपील कर, करना चाहता हूँ और यही कहना चाहता हूँ कि प्लीज़ आप सब्सिडी को थोड़ा सा लागू करिए, ताकि उस लालच से हर वो प्रोड्यूसर यहाँ आने में सक्षम हो जाए, ताकि उसको ज़्यादा लॉस ना हो।
अच्छा लालू परिवार से आपका रिश्ता भी रहा है और कई बार आपने इंटरव्यू में भी कहा है कि काफ़ी करीबी हैं लालू परिवार के तमाम सदस्य। तेजस्वी यादव लगातार बिहार की जनता के लिए कार्य कर रहे हैं और चुनावी मैदान में राजद के दोनों ही उम्मीदवार हैं, तो आपको नहीं लग रहा कि भाई की मदद करने चुनावी मैदान में उतरना चाहिए, प्रचार करना?
देखिए, मुझे जो बुलाता है मैं जाता हूँ, जब मुझे नहीं बुलाया जाएगा तो मैं कहाँ जाऊँगा। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि मेरे को टाइम भी बहुत कम होता है, क्योंकि मैं लगातार काम करता हूँ और मैं किसी का नुकसान करके हम आए या ना आए, जिसको जीतना होगा वो जीतेगा,
हम्म।
बिल्कुल।
जिन्होंने अच्छा काम किया होगा वो जीतेंगे। तो मेरे आने से और जाने से कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। हाँ, यही होता है कि थोड़ा भीड़ और गैदरिंग होती है और अपनी बातें, जो भी नेता है वो अपनी बातें कह देता है। लेकिन मुझे लगता है कि अगर हम काम करें तो हमें वोट मांगने की ज़रूरत नहीं है। <clears throat> बेहतर यही है कि हम काम पे ज़्यादा फोकस करें। मैं कहाँ वोट मांगने जाता हूँ, उसके बावजूद भी दुनिया मुझे टॉप पे रखती है ना। आज पूरे गूगल में ब्रह्मांड में नंबर वन हो जाता हूँ मैं। पूरे आज सात सात गाना मेरे ट्रेंडिंग में, छः छः गाने ट्रेंडिंग में होते हैं। पूरे इंडिया ट्रेंडिंग लिस्ट में सबसे ऊपर रहता हूँ मैं। तो कहीं ना कहीं हमारा भाषा ऊपर होता है, तो मैं कहाँ किसी से वोट मांगने जाता हूँ, मैं तो काम ही करता हूँ और मेरे काम को दुनिया सराहती है और टॉप पे रख देती है। तो अगर हम बेहतर काम करें, चाहे वो नेता हो, अभिनेता हो, चाहे दुनिया का कोई भी आदमी हो, अगर हम बेहतर काम करेंगे ना तो हमें प्रमोट करने की किसी को ज़रूरत नहीं है, अपने आप दुनिया हमें अपने दिल में बैठा बैठा लेगी।
आपकी जो नई सॉन्ग आई है वो कहाँ शूट हुई?
ये हमने दिल्ली शूट किया था हम लोग।
बिहार क्यों नहीं?
एक्चुअली देखिए, होता क्या है ना कि बिहार में अब लाइट की व्यवस्था अभी नहीं हुई है, क्योंकि जब फिल्म सिटी बन जाएगी या फिल्म नीति का आविष्कार हो जाएगा और जब सब्सिडी वगैरह हो जाएगी तो सब लोग लाइट डाल देंगे, कैमरा डाल देंगे। अब कैमरा को आप मुंबई से लाइए तो उसका किराया एक अलग होता है, दूसरे की जो लोग आएंगे ऑपरेट करने के लिए उनके लिए किराया अलग होगा, तो जितने का कैमरा का बिल नहीं होगा उतने से ज़्यादा तो उन लोगों का किराया हो जाएगा। तो वो सारी चीज़ें थोड़ा सा प्रॉब्लम करती है। और बिल्कुल, अब कहीं ना कहीं अगर सरकार हेल्प करता है सब्सिडी वगैरह का या हर जगह से अगर हेल्प मिलेगी फिल्म सिटी तो हम हमारे बिहार से बेहतर लोकेशन कहाँ होगा।
जरूरत होगी तो क्या बिहार में आप करेंगे?
एक से एक लोकेशन है। हमें भी खुशी होगी कि मैं अपने परिवार के बीच में आ, कुछ काम करूँगा और अपनों के बीच में काम करूँगा। कौन नहीं चाहता है अपनों अपनों के साथ रहना, लेकिन कुछ मजबूरियां हैं जो अपनों से दूर करती है।
तेजस्वी यादव युवा हैं, युवा बने हैं, तो उनसे कुछ अपील करेंगे आप, कुछ कहेंगे उनसे?
वो मेरे बड़े भाई की तरह है। मैं अपने बड़े भाई से बस यही अपील करूँगा कि आप आज इस पूरी बिहार की जनता ने आपको अपना हीरो माना है, नीतीश जी को हीरो माना है, तो हम दोनों से यही अपील करना चाहते हैं कि आप लोग रोज़गार जिस विधा में हो, और थोड़ा सा मुझे लगता है कि इंटरटेन में बिहार बहुत पीछे है, बिहार के लोग आगे हैं बट इंटरटेन का बहुत कम सहारा मिलता है। तो मैं आप दोनों से यही अपील करूंगा कि थोड़ा इंटरटेन को भी ध्यान दीजिएगा, हॉल की व्यवस्था सुधरेगी तो लोग आएंगे तो रोज़गार बढ़ेगा, यहाँ पे सब्सिडी होगी तो रोज़गार बढ़ेगा, तो वो भी एक ज़रिया है रोज़गार देने का। तो अगर आप लोग चाहेंगे तो शायद बिहार को एक इंटरटेन के द्वारा भी हम रोज़गार दे सकते हैं, क्योंकि एक सिनेमा बनता है तो उसमें कम से कम चार से पाँच सौ लोग काम करते हैं और वो पाँच सौ लोगों का परिवार कितना बड़ा होता है, तो कहीं ना कहीं रोज़गार तो बढ़ा ही, होटल बिजी हो जाएंगे, ट्रेवलिंग हो जाएगा, खाना हो जाएगा, क्राउड का पेमेंट हम देना देना पड़ता है हमें, तो क्राउड भी आते हैं तो दो सौ, चार सौ, पाँच सौ जो भी उनका रेमुनेशन होता है वो दिया जाता है, तो उसके लिए गठन हो जाता है। उसमें गठन जो होगा उसमें कितने लोग आ जाएंगे, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, तो उस वो भी एक है ज़रिया रोज़गार देने का, अगर दिया जाए तो शायद हो सकता है।